आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आंसुओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं। बृहस्पतिवार को दिन में दस ग्यारह बजे सतीश जहाज़ घाट पर उतरकर गाड़ी किराए पर ले रहा था। उसने देखा कि बिहारी खड़ा है। मालिक को देखकर उनके पास आकर उसने प्रणाम किया। किरणमयी पास ही खड़ी थी। बिहारी को संदेह हुआ कि ये वही हैं। उसने इसके पहले उन्हें कभी देखा नहीं था। केवल सुना था कि वो असाधारण सुंदरी हैं। लेकिन मैले कुचैले कपड़े पहने इस साधारण स्त्री में सौंदर्य का विशेष कुछ भी न देखकर उसने समझा कि ये कोई दूसरी ही स्त्री है। उसने धीरे धीरे कहा, माँ जी, बाबू ने कहा है, यदि वो बहू आ गई हो तो उसे और कहीं रखकर दो आदमी डेरे पर आए, उसको साथ लेकर ना आए। सतीश भूख, प्यास और थकावट से यूँ ही दुखी हो रहा था। बिहारी का ये अपमानजनक प्रस्ताव किरणमयी के मुँह पर ही सुनकर वो जल उठा। बोला, क्यों? उनको पेड़ के नीचे छोड़कर हम लोग उनके घर जाएँगे। जाकर कह दे, हम लोग वहाँ जाना नहीं चाहते। बिहारी का मुख उदास हो गया। किरणमयी ने निकट आकर रुखी हँसी हंसकर कहा, ये तो ठीक बात है बउआ, इसमें रुष्ट होने की तो कोई बात ही नहीं है। अब बाबू कैसे हैं बिहारी? बिहारी के उत्तर देने के पूर्व ही सतीश ने और भी रुष्ट होकर कहा, तुझे किसने ये बात कहने के लिए भेजा है? सावित्री ने? देखता हूँ उसका दिमाग बहुत चढ़ गया है। सावित्री के प्रति इस कड़ी बात को सुनकर बिहारी ने व्यथित होकर किरणमयी के मुँह की ओर देखकर कहा, आप ठीक कह रही हैं माँ जी, बाबू बिना समझे ही क्रोध कर रहे हैं। इन सब बीमारियों में कोई भी क्या वहाँ जाना चाहेगा? उपेंद्र बाबू ने कल रात को सावित्री को बुलाकर स्वयं ही कहा था, डरने की बात नहीं है। किरणमयी मेरी बीमारी का नाम सुनकर इस मकान में ही क्यों, इस मोहल्ले में भी न आएगी। सावित्री की तरह सभी को मरने जीने। किरणमयी का मुख वेदना से एकदम विकृत हो गया। उसने कहा, ये बात क्या बाबू ने कही थी बिहारी? बिहारी सिर हिलाकर उत्साह से कोई बात कहने ही जा रहा था कि सतीश ने धमकाकर कहा, तू चुप रह, अभागा कहीं का। धमकी खाकर बिहारी सहम गया। किरणमयी ने कहा, उस पर रुष्ट होने से क्या होगा बउआ? उसके बाद बिहारी की ओर देखकर उसने कहा, अपने बाबू से कहो, भय की बात नहीं है, उनकी आज्ञा पाए बिना मैं वहाँ न जाऊँगी। सतीश से कहा, बउआ, आज मुझे किसी होटल में रखकर क्या कोई छोटा सा मकान किराए पर नहीं मिल सकता? सतीश ने उत्तेजित होकर कहा, कलकत्ता शहर में मकान की क्या चिंता है भाभी, एक घंटे में सब ठीक कर दूँगा।
आर्य दिवाकर, जरा जल्दी जल्दी चल। ये कहकर उसने किरणमयी को गाड़ी पर चढ़ा दिया और स्वयं कोच बक्स पर चढ़ बैठा। गाड़ी के चले जाने पर शुद्ध और लज्जित बिहारी उदास मुख से धीरे धीरे मकान की ओर चला गया। सुविधा मिलते ही सावित्री भोर में झटपट गंगा जी में जाकर डुबकी लगा आती थी। सतीश के लौट आने के बाद इधर लगातार कई दिनों से वो प्रतिदिन ही गंगा स्नान करने जाती है। चार पाँच दिन बाद एक दिन सवेरे स्नान पूजा करके उठते ही उसने देखा, फाटक पर कुछ हल्ला गुल्ला मचा हुआ है। एक बूढ़े ब्राह्मण स्नान करने के बाद नामावली ओढ़े मंत्र जपते जपते घर जा रहे थे। कहीं से एक पगली ने आकर उनका मार्ग रोक लिया। कहीं छूकर गंगा स्नान का सब पुण्य वो मिट्टी में ना मिला दे, इस भय से बूढ़ा घबरा गया। पगली विनय के साथ अद्भुत प्रश्न कर रही थी। महाराज, आप भगवान पर विश्वास करते हैं? उनको पुकारने से वो आते हैं? कैसे आप लोग उन्हें पुकारते हैं? क्या मैं उन्हें नहीं पुकार सकती? मुझे विश्वास क्यों नहीं होता? प्रत्युत्तर में ब्राह्मण छूत छात के भय से संकुचित होकर कह रहे थे, देख, अभी पहरेदार को पुकारता हूँ, तू राह छोड़ दे। दो चार प्रौढ़ा स्त्रियाँ भी खड़ी होकर कौतुक देख रही थीं। उनमें से किसी ने कहा, ये पागल नहीं है, इसने रात भर शराब पी है। ये सुनकर पगली ने कातर होकर कहा, मैं भले घर की लड़की हूँ, मैं शराब नहीं पीती, वहीं तो मेरा घर है। मैं केवल तुम लोगों से हाथ जोड़कर पूछती हूँ, क्या सचमुच ही भगवान है? तुम लोग क्या उनका चिंतन कर सकती हो, उनकी भक्ति कर सकती हो? मैं क्यों नहीं कर सकती? मैं परसों से उनको कितना पुकार रही हूँ। ये कहते कहते उसकी दोनों आँखों से झरझर आँसू बहने लगे। सावित्री ने भी उसे पागल समझा, लेकिन फिर भी इस अपरिचिता उन्मादिनी के अश्रुजल से भीगी हुई व्याकुल प्रार्थना उसके सैकड़ों दुखों की वेदना से परिपूर्ण हृदय पर मानो हाहाकार करके जा पड़ी और पल भर में उसकी भी दोनों आँखें आँसू से भर गई। पगली की दृष्टि एकाएक इस ओर पड़ते ही बूढ़े को छोड़कर सावित्री के सामने आकर वो बोली, तुम भी तो संध्या वंदना करती हो, तुम मुझे बता सकती हो? चारों ओर भीड़ हो रही थी। देखकर सावित्री ने झट से उसका हाथ पकड़ लिया। जो ही उसने हाथ पकड़ लिया, त्यों ही उसने चौंक कर कहा, आपने मुझे छू दिया। सावित्री ने कहा, इसमें कोई दोष नहीं, आप मेरे घर चलिए, मार्ग में चलते चलते आपका उत्तर दूँगी। ये कहकर इस अभागिनी का हाथ पकड़े वो सड़क पर चली गई। दो एक बात कहते ही समझ गई कि ये स्त्री पागल नहीं है, लेकिन किसी और मन लगाने योग्य मन की अवस्था भी इसकी नहीं है। बातचीत के बीच में ही वो एकाएक बोल उठी, मैं भगवान से दिन रात प्रार्थना करती हूँ कि उनके प्रति मैंने अनेक अपराध किए हैं, इसीलिए उनकी बीमारी मुझे देकर उनको अच्छा कर दो। अच्छा बहन, ऐसा हो सकता है क्या? उपवास करके दिन रात पुकारते रहने से क्या वास्तव में ही उनको दया आती है? तुम जानती हो? कहकर उसने तीव्र दृष्टि से सावित्री के मुँह की ओर देखा। सावित्री के समझ में नहीं आया कि इसका क्या उत्तर देना चाहिए। उसने कहा, जाती हूँ, गंगा स्नान करके आती हूँ मैं।
गंगा स्नान करने से बहुत से पाप कट जाते हैं। कहकर उत्तर के लिए प्रतीक्षा न करके चली गई। सावित्री के नेत्रों से सावन की धारा की भांति आँसू की धारा बह रही है। आज उसकी ही गोद पर उपेंद्र ने मृत्यु शैया बिछा दी है। दुबले पतले ठंडे पांवों पर मुँह रखकर दिवाकर चुपचाप भीतर ही भीतर रोता हुआ अपने हृदय का असह्य दुख प्रकट कर रहा है। उसका परिताप, उसकी व्यथा अंतर्यामी के अतिरिक्त और कौन जानेगा। उस ओर के कमरे में महेश्वरी भूमि पर पड़ी हुई करुण कंठ से रो रही है। इस घोर दुख से भरे शोक में केवल सतीश ही अकेला स्थिर भाव से बैठा हुआ है। आज प्रातःकाल से ही उपेंद्र के मुँह से रह रहकर रक्त गिर रहा है। हज़ार प्रयत्न करने पर भी उसे रोका न जा सका। सांस क्रमशः भारी और तीव्र होती जा रही थी। उसी का दुस्सह क्लेश सहकर उपेंद्र नेत्र बंद किए चुपचाप पड़े हुए थे। एक बार नेत्र खोलकर सावित्री के मुँह की ओर देखकर उन्होंने अस्फुट स्वर से पूछा, रात कितनी है बहन? ये क्या बीतेगी नहीं? सावित्री ने आंचल से उनके होठों पर से रक्त रेखा को पोंछकर झुककर कहा, अब अधिक नहीं है भैया, क्या बहुत कष्ट हो रहा है? उपेंद्र ने कहा, नहीं बहन, सबको जैसा होता है वैसा ही हो रहा है, अधिक क्यों होगा? जरा चुप रहकर उन्होंने उसी प्रकार कहा, सतीश, भाभी का क्या पता नहीं लगा? आज चार दिनों से किरणमयी एकदम लापता है। कलकत्ता पहुँचने के दिन ही सतीश पास की एक मकान किराए पर लेकर एक नौकरानी रखकर सब आवश्यक प्रबंध ठीक कराया था। लेकिन उपेंद्र की बीमारी बहुत बढ़ जाने से वो दो तीन दिनों तक स्वयं आकर खोज खबर न ले सका था। तीन दिनों के बाद जाकर उसने देखा कि किरणमयी ने किसी वस्तु को छुआ तक नहीं है। नई हांडी खरीद कर वो जहाँ रखा आया था, वहाँ उसी अवस्था में पड़ी हुई है। चूल्हे में कालिक का दाग भी नहीं है। नौकरानी ने आकर कहा, काम किसका करूँ बाबू? बहू उस दिन जो आई, खिड़की की छड़ पकड़े राह की ओर निहारती हुई बैठी रही। फिर तो वो उठी ही नहीं। स्नान भी नहीं किया, मुँह में पानी तक नहीं डाला। बिछाया बिछौना पड़ा रहा, सोई भी नहीं। उसके बाद कल सवेरे से तो उसे देखा भी नहीं। साथ सम्मान का जो कुछ करना हो, करो बाबू, मैं सोने घर में पहरा न दे सकूँगी। ये सुनकर सतीश माथे पर हाथ रखकर थोड़ी देर तक बैठ गया। अंत में दासी के हाथ में और पाँच रुपए देकर लौट आया। तभी से आदमी भेजकर पता लगाने में उसने त्रुटि नहीं की, लेकिन कुछ भी फल नहीं हुआ। सभी बातें उपेंद्र के कानों तक पहुँच चुकी थीं। अत्यंत व्यथा के साथ बीच बीच में सावित्री के मन में ये बात उठ खड़ी होती थी कि उस दिन प्रातःकाल गंगा घाट पर उसने जिसे देखा था, कहीं वही किरणमयी तो नहीं है। लेकिन किरणमयी तो असाधारण सुंदरी है। उस पगली में भी सुंदरता थी, लेकिन उसे सुंदरी तो कहा नहीं जा सकता। लेकिन वो क्यों चली गई? कहाँ गई? किस लिए गई? उपेंद्र के उत्तर में सतीश ने सिर हिलाकर कहा, नहीं। फिर उन्होंने कोई प्रश्न नहीं किया और दूसरे ही क्षण वो तंद्रा से आच्छन्न हो गए। इस प्रकार शेष रात बीत गई।
दिन में दस बजे के लगभग फिर एक बार नेत्र खोलकर गौर से देखकर मानो पहचान कर वो क्षीण कंठ से बोले, ये कौन है? सरोजिनी है? सरोजिनी भूमि पर घुटनों के बल बैठकर बिछौने में मुँह छिपाकर रोने लगी। उपेंद्र ने धीरे धीरे दायां हाथ उठाकर उसके माथे पर रखकर कहा, तुम आ गई बहन। तुमको ही मैं मन ही मन ढूंढ रहा था, लेकिन किसी प्रकार भी स्मरण नहीं कर पा रहा था। आज न आने से संभवतः ये भेंट भी नहीं होती। ये कहकर वो मानो कुछ देर तक कोई चिंता करने लगे। स्पष्ट ही ज्ञात हो गया कि अब सभी बातें स्मरण करने में उनमें शक्ति ही नहीं है। एकाएक मानो स्मरण पड़ते ही उन्होंने पुकारा, सतीश कहाँ है रे? सतीश उस ओर खिड़की पकड़े बाहर की ओर देखता हुआ चुपचाप खड़ा था। पास आने पर उपेंद्र ने कहा, तुम लोगों का ब्याह आँखों से देख जाने का समय नहीं मिला सतीश, लेकिन मेरी इस लक्ष्मी रूपिणी बहन को तो कभी दुख नहीं देना। अपना हाथ एक बार दे तो रे। ये कहकर उन्होंने कंकाल सदृश हाथ को ऊपर उठाया। सावित्री के झुके मुँह की ओर देखकर क्षण भर के लिए सतीश की छाती धड़क उठी। लेकिन दूसरे ही क्षण उपेंद्र के कांपते हुए हाथ को अपने बलिष्ठ दाएँ हाथ से पकड़ लिया। उपेंद्र ने मन ही मन जगत्तारिणी की बात स्मरण करके कहा, तू सरोजिनी को जानता तो है। उनको मैंने वचन दिया था कि अपने सतीश भाई को मैं तुमको दूँगा। देखना रे, मेरे मर जाने के बाद कोई ये बात न कह सके कि तूने मेरी बात नहीं मानी। सतीश अपने आँसू रोक न सका, रोकर बोला, नहीं उपेन भैया, कोई भी ये बात न कहेगा कि तुम्हारी बातों की अवज्ञा मैंने की है, लेकिन फिर भी छिपाने से तो काम न चलेगा। सभी बातें खोल कर बता देने की तो मुझे आवश्यकता है। मैं अच्छा नहीं हूँ, मुझमें बहुत से दोष हैं, मैं बहुत से अपराधों का अपराधी हूँ। इस पर भी किस प्रकार सरोजिनी ग्रहण करेंगी? बल्कि तुम मुझे यह अधिकार देकर जाओ कि किसी के भय से, किसी लोभ से, किसी दुर्बलता से उसको मैं अस्वीकार करूँ जिसने मुझे प्यार करना सिखाया है। ये कहकर उसने जो ही सावित्री के मुँह की ओर मुँह घुमाया, चारों आँखें मिल गईं, लेकिन उसी क्षण दोनों ने आँखें झुका लीं। उपेंद्र हंस पड़े, बोले, आज भी क्या वो बात मुझे जान लेने को शेष है सतीश? मैं सब जानता हूँ, सब जानकर ही मैं तुम लोगों को एक करके जाना चाहता हूँ। सतीश बोला, लेकिन मुझे लेकर सरोजिनी सुखी हो सकेंगी? उत्तर देने की इच्छा से उपेंद्र ने सतीश के मुँह की ओर देखा। देखते ही सावित्री उच्छ्वासित आवेग से बोल उठी, ये भार तो मैंने अपने ऊपर ले लिया भैया, तुम निश्चिंत रहो। उपेंद्र चुप रहे। वो केवल उसके मुँह की ओर ताकते रहे। कुछ देर बाद बोले, आसक्ति का बंधन अब तुम्हारे लिए नहीं है सावित्री। दुर्भाग्य ने यदि तुमको कुल के बाहर ही निकाल दिया है बहन, तो फिर उसके भीतर जाने की चाह मत करना। मेरा अनुरोध है तुमसे।
सुनकर सावित्री पत्थर की मूर्ति की भांति नेत्र झुकाए बैठी रही। आज सतीश एक और का है, उस पर उसका तनिक भी अधिकार नहीं है। उसकी भावनाओं की, उसकी वासनाओं की, उसके परम सुख की, चरम दुख की, उसकी दुस्सह वेदना की आज उसके नेत्रों के सामने ही समाप्ति हो गई। लेकिन उसने लंबी सांस तक भी न निकलने दी। व्यथा से छाती के अंदर ऐंठन पैदा होने लगी। लेकिन सब सहने वाली वसुमती जैसे अपने हृदय की दुर्गम अग्नि ज्वाला को सहती है, ठीक उसी प्रकार सावित्री शांत मुँह से सब सहकर स्थिर बैठी रही। उपेंद्र ने कहा, मैं समझ रहा हूँ बहन, लेकिन भार संभाल न सकती तो क्या मैं तुझे ये भार दे जाता? प्रत्युत्तर में सावित्री ने केवल उनके माथे से ऊपर पड़े हुए बालों को हटा दिया। एकाएक सतीश चिल्ला उठा, हैं? ये तो भाभी हैं। सावित्री ने चौंक कर मुँह उठाकर देखा, ये तो वही गंगा घाट की पगली है। बहुत धीरे धीरे कदम बढ़ाती हुई अत्यंत सावधानी से कमरे में आ रही है। पल भर में कमरे के लोग चकित हो गए। किरणमयी के रूखे बाल मुँह पर, ललाट पर, पीठ पर सर्वत्र बिखरे हुए थे। साड़ी फटी हुई मैली थी, चितवन शून्य थी। ये मानो उन्माद शोक मूर्ति धारण करके एकाएक कमरे में आ खड़ी हुई है। सतीश की ओर देखकर धीरे धीरे कहा, खोजते खोजते मुझे मकान मिलता ही नहीं था बउआ। कितने ही लोगों से मैंने पूछा, कोई भी न बता सका कि मकान कहाँ है। आज मैं कालीबाड़ी से आ रही थी, भाग्य से बिहारी से भेंट हो गई, इसी से मैं उसके पीछे आ सकी। उपेंद्र की ओर घूमकर उसने पूछा, अब कैसे हो बउआ जी? उपेंद्र ने हाथ हिलाकर बताया अच्छा नहीं हूँ। किरणमयी ने अत्यंत वेदना के साथ कहा, आह, मैं मर जाऊँ। सुरबाला अब नहीं है, सुनकर रोते रोते मैं मर रही हूँ। वही तो मेरी गुरुआनी थी, उसी ने तो मुझसे कहा था भगवान है। एकाएक उसकी आँखें दिवाकर के पीले चेहरे पर जा पड़ी, तुरंत ही बोल उठी, आहा, तुम ऐसे लज्जित क्यों हो रहे हो बउआ? तुमको क्या इन लोगों ने लज्जित किया है? ये कहकर उसने उपेंद्र की ओर तीव्र दृष्टि निक्षेप करके कहा, इसको तुम लोग दुख मत देना बउआ। मेरे हाथ में जैसे तुमने इसे सौंप दिया था, उस सत्य को मैंने एक दिन के लिए भी नहीं तोड़ा। उसकी प्राणपण से रक्षा करती आई हूँ, लेकिन अब मेरे पास समय नहीं है। फिर तुम लोग इनको वापस ले लो। फिर एकाएक शांत होकर स्निग्ध कंठ से बोली, मेरे आंचल में काली माई का प्रसाद बंधा हुआ है बउआ, थोड़ा सा खाओगे? संभवतः अच्छे हो जाओगे। सुना है इस प्रकार कितने ही लोग अच्छे हो गए हैं।
एक दिन जिस रमणी के रूप की सीमा नहीं थी, विद्या बुद्धि का भी अंत नहीं था, ये क्या वही किरणमयी है? आज वो क्या कह रही है, वो स्वयं भी नहीं जानती। सतीश और सह न सका। ओह, कहकर कमरे से चला गया और इतने दिन बाद उपेंद्र के नेत्रों से किरणमयी के लिए आँसू लुढ़क पड़े। किरणमयी ने झुककर आंचल से उन आंसुओं को पोंछकर कहा, रो मत बउआ जी, अच्छे हो जाओगे तुम। इस बार सावित्री पर उसकी दृष्टि पड़ी। उसे अच्छी प्रकार क्षण भर देखकर उसने कहा, उस दिन गंगा घाट पर तुम्ही से भेंट हुई थी ना? जरा हट न जाओ बहन, तुम्हारी ही तरह मैं भी बउआ के पास बैठूं। सरोजिनी ने उसका हाथ पकड़कर कहा, मुझे तो तुम पहचानती हो। किरणमयी ने कहा, पहचानती क्यों नहीं? तुम तो सरोजिनी हो। सरोजिनी ने कहा, चलो भाभी, हम लोग उस कमरे में चलकर बातचीत करें। ये कहकर वो उसे पास के कमरे में खींच ले गई। उनके कमरे के बाहर जाते ही उपेंद्र अचेत हो गए। संभवतः वेदना और उत्तेजना उन्हें असह्य हो गई थी। सावित्री वैसी ही उनको गोद में लिए बैठी रही। पानी तक मुँह में डालने के लिए वो न उठी। दोपहर का सारा समय बेहोशी की ही दशा में बीत गया, लेकिन संध्या के बाद ज्वर बढ़ जाने के साथ ही उनकी चेतना लौट आई। नेत्र खोलते ही उनकी दृष्टि पड़ी सावित्री पर। तीक्ष्ण स्वर से बोले, तू बैठी हुई है बहन, तुझे छोड़कर जाने की बात स्मरण आते ही मेरी आँखों में आँसू आ जाते हैं सावित्री। सावित्री ने रोकर कहा, मुझे भी अपने साथ ले चलो भैया। उपेंद्र ने उसका उत्तर न देकर सतीश से कहा, भाभी कहाँ है? सतीश ने कहा, नीचे सो रही हैं, मेरी नज़र में ही है। दृष्टि में ही बराबर रखना भाई, जितने दिनों में फिर उनका स्वभाव ठीक न हो जाए। लेकिन तुझे कोई भय नहीं है सतीश। उनके हृदय में कितना बड़ा आघात दुस्सह हो उठा है, उसे समझने की शक्ति हम लोगों में नहीं है। लेकिन वो आघात जितना ही प्रचंड क्यों न हो, वो इतनी बड़ी बुद्धि को चिरदिन आच्छन्न करके न रख सकेगा। सतीश बोला, ये तो मैं जानता हूँ उपेन भैया, फिर तुम्हारे दिवाकर का भी भार मैं लेता हूँ, यदि विश्वास करके तुम दे जाओ। प्रत्युत्तर में उपेंद्र हंसने की चेष्टा करके करवट बदलकर लेट रहे। बहुत सी बातों ने, बहुत सी उत्तेजनाओं ने जीवन दीप के अंतिम बचे खुचे तेल को भी जलाकर समाप्त कर दिया। थोड़ी देर में देखा गया, मुँह से रक्त निकलकर बह रहा है। सांस है या नहीं, संदेह की बात है। सब लोगों ने पकड़कर उनको नीचे उतार दिया। उपेंद्र के निष्पाप, विरह जर्जर प्राण अपनी सुरबाला की खोज में निकल पड़े। तभी सभी गला फाड़ फाड़ कर रो पड़े। उनके गगनभेदी क्रंदन से सारा घर कांप उठा। लेकिन नीचे के कमरे में किरणमयी उद्वेग रहित अवस्था में पड़ी सो रही थी।